आज हम आपको बताने जा रहे हैं देश के 5 बड़े बाज़ारों के बारे में जहां चोरी का सामान मिलता है। देश के इन चोर बाज़ारों में चोरी की गाड़ियों को मॉडिफाई करके बेचा जाता है। यहां अपनी गाड़ी या बाइक खड़ी करते समय विशेष ध्यान रखें, क्योंकि यहां आपकी गाड़ी पल भर में गायब हो सकती है और हो सकता है उसके पार्ट्स chor bazaar की दुकान पर नजर आ जाएं। तो आइए जानते हैं इन बाज़ारों के बारे में। मुंबई chor bazaar. मुंबई का chor bazaar दक्षिण मुंबई के Mutton Street Mohammed Ali road के पास स्थित है। ये मार्केट करीब 150 साल पुराना है। इसे पहले शोर बाजार के नाम से जाना जाता था, क्योंकि यहाँ दुकानदार तेज़ आवाज़ लगाकर सामान बेचते थे, जिससे यहाँ काफ़ी शोर रहता था। लेकिन अंग्रेज़ लोगों के शोर शब्द को गलत बोलने के कारण इसका नाम chor bazaar पड़ गया। यहाँ सेकेंड हैंड कपड़े, ऑटोमोबाइल पार्ट्स, चुराई हुई गाड़ियाँ, चोरी के विंटेज और एंटीक सजावटी सामान मिलते हैं। इस मार्केट के लिए कहावत कही जाती है कि यहाँ आपके घर से चोरी हुआ सामान भी मिल जाएगा। क्या है फेमस? यहाँ के रेस्तरां और कबाब काफ़ी फेमस हैं। यहाँ जेब काटने वालों से सावधान रहें। कब खुलता है मार्केट? ये मार्केट रोज़ाना सुबह 11 बजे से शाम 7:30 बजे तक खुलता है। यहाँ के किस्से भी फेमस हैं। यहाँ के बारे में कहा जाता है कि मुंबई की यात्रा के दौरान क्वीन विक्टोरिया का सामान शिप में लोड करते समय चोरी हो गया। यही सामान बाद में मुंबई के chor bazaar में मिला। दिल्ली का chor bazaar. ये दिल्ली का सबसे पुराना chor bazaar है। पहले ये संडे मार्केट के तौर पर लाल किले के पीछे लगता था। अब ये दरियागंज में नावेल्टी और जामा मस्जिद के पास लगता है। ये बाज़ार मुंबई से अलग है। इसे कबाड़ी बाज़ार भी कहा जाता है। यहाँ हार्डवेयर से लेकर किचन इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान मिलता है। कब खुलता है? ये मार्केट जामा मस्जिद के पास संडे के दिन लगती है। यहाँ खरीदते समय प्रोडक्ट जांच लें, क्योंकि जैसा दुकानदार कहते हैं वैसा प्रोडक्ट नहीं निकलता है। यहाँ का किस्सा भी है प्रसिद्ध। यहाँ के लिए एक कहानी प्रसिद्ध है कि एक आदमी ने यहाँ गाड़ी पार्क की थी। उसे अपनी गाड़ी के टायर दुकान में बारगेन करते समय मिले। सोतीगंज मेरठ। यूपी के मेरठ में सोतीगंज मार्केट काफ़ी फेमस है। इस मार्केट को चोरी की गाड़ियों और स्पेयर पार्ट्स का गढ़ भी माना जाता है। यहाँ सभी गाड़ियों के ऑटो पार्ट्स मिल जाएंगे। यहाँ चोरी, पुरानी और एक्सीडेंट में ख़राब हुई गाड़ियाँ आती हैं। मेरठ की सोतीगंज मार्केट एशिया की सबसे बड़ी स्क्रैप मार्केट भी है। कब खुलती है मार्केट? सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक यह मार्केट खुलती है। यहाँ सामान खरीदने के लिए आपको सही डीलर मिलना ज़रूरी है।
यहाँ क्या है फेमस? सोतीगंज में 1979 की अम्बेसडर का ब्रेकअप पिस्टन, 1960 की बनी महिंद्रा जीप क्लासिक का गियरबॉक्स, दूसरे विश्व युद्ध की बिलीज जीप के टायर भी मिल जाएंगे। चिकपेटे बेंगलुरु। दिल्ली और मुंबई के चोर बाजारों के मुकाबले बेंगलुरु का मार्केट कम फेमस है। ये मार्केट बेंगलुरु में चिकपेटे जगह पर संडे के दिन लगती है। यहाँ सेकेंड हैंड सामान जैसे ग्रामोफोन, चोरी के gadgets, camera, antique electronic item और सस्ते जिम इक्विपमेंट मिलते हैं। ये मार्केट लोकल मार्केट की तरह ही है। कब लगती है मार्केट? ये मार्केट एक गांव के मार्केट की तरह संडे के दिन लगती है। कहाँ लगती है मार्केट? ये मार्केट बीवी के अयंगर रोड पर एवेन्यू रोड के पास लगती है। अदुपेत्ताई चेन्नई। सेंट्रल चेन्नई में स्थित ऑटो नगर में पुरानी और चोरी की गाड़ियों को मॉडिफाई करते हैं। यहाँ हजारों की संख्या में दुकानें हैं। ये दुकानें गाड़ियों के ओरिजिनल पार्ट्स और कार को बदलने के लिए फेमस हैं। यहाँ गाड़ियों के तमाम स्पेयर पार्ट्स से लेकर कार मॉडिफाई का सामान और सर्विस मिलती है। ये chor bazaar गाड़ियों को बदलने का सबसे सस्ता जरिया है। इस मार्केट में कई बार पुलिस की रेड पड़ती रहती है, लेकिन ये तब भी कभी बंद नहीं हुआ। कब खुलती है मार्केट? ये मार्केट एगमोर ट्रेन स्टेशन से 1 किलोमीटर दूर है। ये सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक खुली रहती है। तो दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसी तरह की और जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए वीडियो के नीचे दिया सब्सक्राइबर बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद।